अब बनाने वाली हूं सूजी का हल्वा यह मैंने एक कटोरी सूजी ली है और उसी हो वही कटोरी मैंने चीनी ली है दोनों बराबर लेना है और ड्राइफ रूट जो भी आपके पास हो या आपको जो भी पसंदो वो ले लीजिए मैंने यह सब लिये हैं जलिए देखता है कैसे बनता है हल्वा बनाने कि लिए पर गढ़ी लेंगे। कढ़ाई में इस उजी डालेंगे। मैं आपको एक ही बर्तन में सूजी खल्बा बनात Amazing कि हल्बा बनाने में काई बर्तन गंदे होते हैं यह शिर्फ लें, बन जायेगा। हम इसको थोड़ा सा भूनेंगे पहले फिर हम इसमे घी एड़ करेंगे गैस हाई फ्लेम पर रखे जब लगे थोड़ा ये गरम होने लगी है अच्छी से कड़ाई तो आप गैस मेडियम रखे नहीं तो सूजी चल जाएगी इतने सूजी भूनती है हम दूसरी साइड पानी नचाहां रखे नहीं करता है कि आतना ही पानी लेंगे उसे कड़ोरी से नाबके लेना है एक कड़ोरी सूजी है एक कड़ोरी चीनी और चार कड़ोरी पानी हमें है उबालता पानी का स्चुझी भी ठट्टब्ल होने लगिए आप हम इसमें कर देंगे टीजेएड गीत मे जाए थोड़ा ज्यादे ही डलता है हल्वे में थोड़ा थोड़ा सब्सक्राइब डालेगी ज़गापार चलाने में ब्राउन होने था हलकी ब्राउन होगी लाइफ ब्राउन सूजी भन के तयार है और हमारा पानी भी बॉयल हो चुका है अब हम डालें इसमें गैस बिल्कुल दीमी कर लिजिए और हो सके तो किसी के हल्प ले ले लिजिए इसमें धपने के लिए और अथ्रोड़ा करके पानी डालें देखे सारा पानी में डाल दिया है अब हम डालेंगे इसके टोरी चीनी और ये सभी ड्राइफ रूट रूट अब अब हम सब्सक्राइब दीए और निजिए इसके चला देए और रेकिए बड़तन में थल्वा तयार कर लिया है और इसको फोर देव पकाएंगे ये पांफ मैं इसको दपके पाईए ये देखे थल्वा बूंके तयार है अब विसमें थोड़ा साब्सक्राइब जानी पानी उपर से भी घी एड़ करेंगे, हलवा है तो हलवे में तो भी जादा ही डलता है फ़रा, चलिए अब हम इसको निकाल लेते हैं एक बरतंग में, इसी पर बनाईए आप, जादा बरतंग गंदे नहीं हुए, और बहुत परफेक्ट भी बन पाएगा, ऐसी मेजरमेंट के साथ बनाईए, अब हम इसको निकाल लेते हैं, हलवा बनके तयार है, इसको थोड़ा सा गार्निस कटते हैं, देखे, परफेक्ट हलवा तयार है,